नमस्कर दोस्तों आज की एक नई वीडियो के साथ आप सभी को मेरी चैनल संजु सुम की चिन में स्वागत हैं आज आप बनाने वाले हैं जलेवी मार्केट में जैसे कुरकुरे जलेवी मिलती है वैसे ही आज हम घर पे बनाएंगे तो वीडियो को लास तक देखें आज की वीडियो सुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है अगर आप भी तक आपने मेरी चैनल को सस्क्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज मेरी चैनल को सस्क्राइब करें और साती सथ बेल आइकन को क्लिक कर दें तो क्यानने वाले मेरे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकें तो चलिए जलेवी बनाना शुरू करते हैं तो जलेवी बनाने के लिए हमने सबसे पहले जलेवी का बैटर बना लेंगे इसके लिए हमने सबसे पहले एक बोल ले लेना है अब हम इसमें 1.5 cup मेदे लेंगे अब हम इस मेदे में 4 टेबल स्पुन कॉन्फलोर आड़ करेंगे आधा कब दही अब 3 स्पुन बेक्टिंग पावडर और 1 टेबल स्पुन जितना रिफाइंड ओयल अब रिफाइंड ओल के बदले में घी कब भी इस्तिमाल कर सकते हैं अब हम इसमें धीरे धीरे पानी आड़ करके एक स्मूर्ट सा बैटर बना लेंगे यहाँ पर हमने इसको अच्छे से मिला के स्मूर्ट सा बैटर बना लिया है अब हम जलबी के वेटल को 15 मिनित के लिए धक्की साइट में रख लेंगे अब हम जलबी के लिए चास्नी बना लेते हैं यहाँ पर ग्यास तो अन करके हमने एक कड़ाई जडा लिया है अब हम इस कढ़ाई में डालेंगे, एक कटोरी चीनी और उसमें आधी कटोरी पानी अब हम मेडियम ख्लेम में चासनी बना लेंगे अब हम इसमें 3-4 इलाइची को पूट के डाल देंगे, आप इसमें इलाइची का पाउडर भी डाल सकते हो तो थोड़ा सा एलो फूर कलर डाल देंगे, हमें चासनी को थोड़ी देर और पका लेना है, अब हम इसमें आगी निल्वो का रस डाल देंगे चासनी यहां पर हमारा बन के रेड़ी हो गया है, अब हम इसको स्काइटी में रख लेंगे यहां पर बैटर को रेष्ट करते हुए 15 मिनिट हो गया है, अब हम इस बैटर को एक बोटल में डाल देंगे यहां पर मैंने इक कोल्डरिंग्स की बोटल को अच्छे से साफ करके ले लिया है, अब इसको कोई भी टमाटो केचप की बोटल हो, या फिर कोई भी दूद की थेली हो, उसमें भी इस बैटर को डाल के पैना सकते हो, अब हम इस बोटल में धकन लगा लेंगे, हमने इस बोटल की धकन में छोटा सा होल कर दिया है, अब हम इस धकन को बोटल में लगा लेंगे, जल्लेवी बनाने के लिए हमने ग्यास वहन करके प्यान में तेल गरम कर लिया है तेल जो हमारा गरम हो गया है अब हम जल्लेवी बनाना सुरू करते हैं जल्लेवी बनाने के टाइम हमें ग्यास की फ्लेम को हाई रखना है अब हम जल्लेवी को निकाल के चासनी में डाल देंगे इसे ही करके हमें और जल्लेवी बना लेना है अगर आज की वीडियो आपको आच्छे लगी हो तो प्लिस वीडियो को लाइक करें और जाते जाते मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अब हमारा गरमा गरम कुर्कुरे जल्लेवी बनाना लेड़ी हो गया है